अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ मज़ेदार कढ़ी चने की रेसिपी शेयर करूंगी। kadhi pakora तो आपने बहुत बार खाए हैं, लेकिन एक बार इस मज़ेदार कढ़ी चने की रेसिपी को भी ट्राई करें। सबसे पहले 2 कप दही लेके इसे अच्छी तरह फेंट लें। नमक मैं डालूँगी 1.5 खाने का चम्मच, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लें। लाल मिर्चें मैं इसमें डालूँगी 1.5 खाने का चम्मच, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 चाय का चम्मच हल्दी डालें। 1 खाने का चम्मच भुना हुआ ज़ीरा डाल दें। 1 खाने का चम्मच भुना हुआ धनिया डाल दें। 1 चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें। अब इसमें 5 खाने के चम्मच बेसन डाल दें। बेसन का चम्मच आप फुल भर कर डालें। अब इसे एग बीटर या चम्मच के साथ अच्छी तरह मिक्स करें। कढ़ाई में दही का मिक्सचर डालें और 4 कप पानी के डाल दें। ये कप साइज़ में बड़ा है, अगर आपका कप छोटा है तो आप 6 कप पानी डाल दें। अच्छी तरह मिक्स करने के बाद आप चूल्हे को जला लें और इसे तेज़ आंच पर पकाएं। जब कढ़ी उबलने लगे तो चूल्हे की आंच को हल्का दरमियाना करें और इसे 20 मिनट पकाएं। 20 मिनट के बाद कढ़ी कुछ गाढ़ी हो चुकी है। अब इसमें 1.5 कप उबले हुए काले चने और 2 बारीक कटी हुई सब्ज़ मिर्चें डाल दें। चने डालने के बाद 10 मिनट इसे और पकाएं।
10 मिनट के बाद कढ़ी गाढ़ी हो चुकी है। अब चूल्हे की आंच को तेज़ करें और इसमें 2 उबले हुए आलू डाल दें। हस्बे ज़रूरत सब्ज़ धनिया डालें और इसे 2 मिनट और पकाएं। 2 मिनट के बाद कढ़ी को चूल्हे से उतार लें। अब कढ़ी के लिए तड़का बनाएंगे। फ्राई पैन में आधा कप ऑयल डालें, 3 गोल लाल मिर्चें, सफ़ेद ज़ीरा 1 चाय का चम्मच, 4 से 5 कड़ी पत्ते डाल दें। अगर आपके पास ताज़ा कड़ी पत्ता है तो आप वो डाल लें। ज़ीरे का कलर लाइट गोल्डन हो गया है। अब इसमें 1 चुटकी लाल मिर्च और 3 सब्ज़ मिर्चें डालकर अच्छी तरह मिक्स करें और चूल्हे को बंद कर दें। तड़का कढ़ी को लगा दें। कढ़ी चने बहुत ज़्यादा मज़े के बने हैं और चावलों के साथ तो इसे खाने का बहुत ही ज़्यादा मज़ा है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दें। अल्लाह हाफिज़।